This is video number three of laws of motion और इसके अंदर हम आज एक और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट न्यूमेरिकल सॉल्विंग में जो काम आता है that is FREE BODY DIAGRAMS, इसको सीखेंगे। वैसे तो हमने ये सीखते ही रहना है पूरा, लेकिन एक जस्ट आइडिया दे रहा हूँ आपको कि ये हम जब यूज़ करेंगे वर्ड FBD बनाओ, FBD बनाओ मतलब FREE BODY DIAGRAM बनाओ। अब FREE BODY DIAGRAM बनाने का क्या मीनिंग है, इसको ज़रा अंडरस्टैंड करते हैं। FREE BODY DIAGRAM का मीनिंग है बेसिकली कि जब एक बॉडी बहुत सी बॉडीज के इन्फ्लुएंस में है, किसी से कॉन्टैक्ट फोर्स आ रही है, किसी से ग्रेविटेशनल फोर्स आ रही है, किसी से सम अदर फोर्स आ रही है, तो वो सारी फोर्सेस उस पर रिप्रेजेंट करो, उसको फ्री कर दो बॉडी को बाकी बॉडीज से, उसको दिखाई नहीं दिए बाकी बॉडीज उसके साथ हैं, लेकिन बाकी बॉडीज के कारण जो फोर्सेस है वो सब दिखाओ। नटशेल, नटशेल एक लाइन में जब FREE BODY DIAGRAM बोली जाए एक बॉडी की बनाओ, तो उसके ऊपर जितनी फोर्सेस लग रही होंगी सब बनानी है, बस, और कुछ नहीं है FREE BODY DIAGRAM। एक एग्जाम्पल के थ्रू इसको अंडरस्टैंड करते हैं। ये हमारा क्वेश्चन है, draw the FREE BODY DIAGRAM of body A. FBD बनानी है हमने बॉडी ए की, ठीक है। अब देखो इसके ऊपर जो जो फोर्सेस लग रही होंगी वो सब हमने बनानी है। ये आपकी बॉडी ए, ठीक है, ये बॉडी ए है और इस बॉडी के ऊपर जो फोर्सेस लग रही है वो सारी मैं अब रिप्रेजेंट करने जा रहा हूं, ठीक है। फर्स्ट फोर्स देखो एम जी, आप इस पे लिख लेना ये बॉडी ए है जिसकी फोर्सेस के बारे में हम बात कर रहे हैं, ठीक है। एम जी आ गया, फिर N A E, normal reaction of on A due to earth, ठीक है, जो ये सरफेस है what ever it may be, ये फोर्स अप्लाइड फोर्स जो लग रही है वो ए पे ही लग रही है, देख रहे हो आप, ये आ गई वो वाली फोर्स। और क्या दिखाई दे रहा है आपको? अब मैं लगा रहा हूँ बी की, ठीक है, ये सब दिख गई, ये तीन तो मुझे सामने सामने दिखाई दी, ठीक है। अब मैं लगा रहा हूँ बी के कारण जो ए पे है वो भी लिखता हूँ, ध्यान देना आप सभी। और मेरी एक हैबिट है, मैं एक ही पॉइंट पे सब रिप्रेजेंट करता हूँ, आप भी करोगे तो आपको थोड़ा सिंपल रहेगा। मैंने आपको पहले ही बताया कि जितनी भी बॉडीज़ हैं उनके डायमेंशंस मेरे लिए मैटर ही नहीं कर रहे, क्योंकि मैं सबको पॉइंट मास मान के चल रहा हूँ, ठीक है, सब पॉइंट मास है, इसलिए एक ही पॉइंट पे दिखाओगे तो आपके लिए कैलकुलेशन थोड़ी सिंपल रहेगी। तो फिर मैं ये कहाँ दिखाऊं, ये देखो, एक काम करते हैं, मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ।
ये आपका एरो इस तरह से था ना, एफ वाला, इस एफ को हम ऐसे भी दिखा सकते हैं। ये, ये आपका एफ आ गया, अप्लाइड फोर्स, ठीक है। ब्लू कलर में अप्लाइड फोर्स है, ब्लू कलर में अप्लाइड फोर्स है, ये लिख भी दिया मैंने, ठीक है। और बी के कारण, ठीक है, उसको मैं बना रहा हूं यहां, ध्यान देना प्लीज। ये, ये कौन सी फोर्स है? एन ए, हर एक में ए ही आएगा, due to B, normal reaction, separate video है इसका। फिर और, और कौन सी फोर्स है? सी के कारण, ये देखो सी के कारण, सी के कारण, ये, ये सारी फोर्सेज हैं। एक ही पॉइंट पे दिखाओ तो आपके लिए सिंपल हो जाएगा, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक ही पॉइंट के साथ हमने सब दिखा दी, क्लियर कट, ठीक है। तो ये क्लियर आपको नजर आना चाहिए। This is FBD of body A, fine. इसमें कोई कैलकुलेशन अभी नहीं हमने करनी है, कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन भी मैं आपको करवाता हूँ अभी, ठीक है। पहले ये हो गया, अब एक और क्वेश्चन करते हैं। जैसे अब मानो कि इसकी अब अब हमने फाइंड करना है कि इसके अंदर एक्सेलरेशन कितनी आएगी, ठीक है, इसकी मोशन के बारे में पता लगाना है। एक्सेलरेशन फाइंड करते हैं इस बॉडी की कितनी आएगी। Very simple question, free body बना लेते हैं, फिर तरफ एनालिसिस करते हैं। मैं बता रहा हूँ जो इस बॉडी का मैं FREE BODY DIAGRAM बना रहा हूँ, ध्यान देना प्लीज़। 50 न्यूटन, ये क्या है 50 न्यूटन, जी की वैल्यू मैंने 10 मान ली है, ठीक है, जी की वैल्यू मैंने 10 मान ली, 5 इंटू टेन कितना होता है 50 न्यूटन आ गया, M G, this is M G, don't worry. This is normal reaction on block A due to earth, बार बार नहीं लिखना इतना बड़ा मैंने, 10 न्यूटन। इतना मुझे क्लियर कट मालूम है कि एक्सेलरेशन सिर्फ इधर ही हो सकती है और कहीं नहीं हो सकती। अब मैं फोर्स यहां से लगा रहा हूं, एक बॉडी पड़ी है और ये आपका सरफेस है, और कहां जा सकती है ये बॉडी, इसके पास रास्ता एक ही है, इसकी मजबूरी है कि इसको यहां चलना है। इस मजबूरी को हम फिजिक्स में अभी पढ़ेंगे आगे जाके, this, this is called constraint motion, कि आपको एक कंस्ट्रेंट में मोशन है भाई, आप इसके अंदर नहीं घुस सकते, आपको जाना है तो अब आगे ही जाना है, ठीक है। तो इसलिए एक्सेलरेशन जो प्रोड्यूस हो रही है वो इस डायरेक्शन में हो रही है, फाइन।
तो यानी कि जहाँ एक्सेलरेशन होगी, पहली बात अंडरस्टैंड करनी है, जिस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है उस डायरेक्शन में मैं लिखूँगा force is equal to M A, यानी कि ए इक्वल टू आ गया 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ध्यान देना, ठीक है, एक्सेलरेशन के यूनिट्स। इस डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन नहीं है, यानी कि इस डायरेक्शन में नेट फोर्स कितनी है, 0। Net force is always equal to M into A. Net force is equal to M into A. Horizontal direction में एक्सेलरेशन है, वहाँ नेट फोर्स कितनी है, 10 न्यूटन। कोई और फोर्स है नहीं हॉरिजॉन्टल में, तो नेट फोर्स कितनी आई, 10 न्यूटन। हॉरिजॉन्टल का अलग कैलकुलेशन, वर्टिकल का अलग कैलकुलेशन, ये याद रखना है आपने। तो net force in horizontal direction is 10 newton, उसी डायरेक्शन में एक्सेलरेशन पॉसिबल है, इसलिए 10 is equal to M A, तो ए इक्वल टू 2 मीटर। और वर्टिकल डायरेक्शन में एक्सेलरेशन पॉसिबल नहीं है, तो वर्टिकल डायरेक्शन में नेट, नेट फोर्स कितनी आई, 50 माइनस एन, अपोजिट डायरेक्शन में इसलिए minus N minus 50, 50 minus N, जो मर्जी करता है वो लिखो, equal to 0, equal to 0 है इसीलिए जो मर्जी करता है वो लिखो, ठीक है। नहीं, जब नहीं होगा मैं बताऊँगा आपको क्या करते हैं। तो 50 minus N is equal to 0, 50 is equal to fifty, sorry N is equal to 50 newton. तो नॉर्मल रिएक्शन की वैल्यू कितनी आ गई, 50 न्यूटन आ गई यहाँ पे। तो ये बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन था, N is equal to 50 newton आप लिख लो। दो आंसर हमने निकाले, एक नॉर्मल रिएक्शन की वैल्यू भी निकाल ली और हमने एक्सेलरेशन की वैल्यू भी निकाल ली, तो 50 न्यूटन इसका आंसर आ गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ऐसी केस में हम क्या करेंगे, इस, इस क्वेश्चन में फोर्स लग रही है, पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ वो एक टेढ़ी फोर्स लग रही है, टेढ़ी फोर्स लग रही है तो उसके दो कंपोनेंट बनाएँगे, क्योंकि हम सिर्फ हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल के साथ बात करते हैं। तो मैंने जब बनाया तो देखो इसकी FREE BODY DIAGRAM बनाने जा रहा हूँ मैं, ठीक है। देखो अच्छे से साथ साथ में देखो, इसके दो कंपोनेंट आपको यहाँ रियलाइज होने चाहिए, इसके दो कंपोनेंट कैसे बनेंगे, एक ऐसा एक ऐसा, ठीक है। Ten cos thirty seven, ten cos thirty seven, ten into four by five, eight newton. एक इधर देखो, ध्यान से देखना है, ये ऐसे है ना, घबराना नहीं यार। इसको इधर जब कंपोनेंट बनाने तो इधर एक्सिस बनानी चाहिए इसके टेल पे। आप बनाओ इसके दो कंपोनेंट जैसे ऐसे ही बनेंगे या नहीं, ठीक है। आप बोलोगे सर ये एंगल 37, तो ये भी एंगल 37 है, उसने ऐसे बना के दिया था ना, तो ये और ये वर्टिकली अपोजिट एंगल बराबर आएँगे। नहीं नज़र आ रहा, मैं दोबारा बना देता हूँ। उसने ऐसे दिया था, मैंने उसको ऐसे कर दिया, ठीक है। उसका ये एंगल उसने 37 दिया था, मुझे मालूम है वो इसके बराबर होता है वर्टिकली अपोजिट एंगल, तो एक ही बात आई, 6 न्यूटन, फाइन। और 50 न्यूटन एम जी, ठीक है, और, और कुछ नहीं, और है ही कुछ नहीं। नॉर्मल रिएक्शन, सॉरी, अर्थ की नॉर्मल रिएक्शन बॉडी पे एन क्लियर नजर आ रहा है क्या? N is equal to 50 plus 6, clear नजर आ रहा है क्योंकि इस डायरेक्शन में ऐसे नहीं लिखो, आप ढंग से लिखो, मैं बताता हूँ आपको कैसे लिखो। N minus 50 minus 6 equal to 0, N equal to 56 newton. और, और इस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन पॉसिबल है, इधर नेट फोर्स कितनी है, 8 ही है और कुछ है नहीं, तो 8 equal to M A, A equal to 1.6 metre पर सेकेंड स्क्वायर। आंसर आ गया इसका फाइव अपॉन एट, नहीं eight upon five, eight upon five is 1.6 पर मीटर स्क्वायर। सिंपल क्वेश्चन, कुछ नहीं प्रॉब्लम है इसमें। अब ये क्वेश्चन आ गया। अब इस क्वेश्चन में आपने क्या करना है, वही सेम चीज़, FREE BODY DIAGRAMS बनाओ और क्वेश्चन करो। ठीक है, FREE BODY DIAGRAMS बनाएँगे और क्वेश्चन करेंगे, कोई बॉडी दोबारा दिखाने की जरूरत भी नहीं है। अब सीधा एक पॉइंट दिखाऊंगा मैं, सीधा एक पॉइंट दिखाऊंगा मैं यहाँ, ये एक पॉइंट मुझे सामने सामने नज़र आना चाहिए, कंपोनेंट लेने बड़े अच्छे से आने चाहिए। पहले मैं इस 50 के कंपोनेंट बना रहा हूँ, दो 50 के दो कंपोनेंट बनाए, 50 कॉस 37 40, एक नीचे 30, फिर इस 20 के बना रहा हूँ, 20 के देखना, 20 का एक इधर आएगा, अच्छे से बनाने पड़ेंगे आपको, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। 20 कॉस 53, 20 कॉस 53 12, हम्म, 20 कॉस 53, 53 कॉस 53 कितना हो गया, थ्री बाई फाइव, तो 12 आ गया, वेरी गुड, 12 आ गया, 12 न्यूटन सबके साथ है, हाँ? मैं लिखा नहीं, आप लिखो, आप लिखना चाहिए आपने, न्यूटन, न्यूटन और एम जी 50, भूलना कुछ नहीं, भूलना कुछ नहीं है। फिर अभी एक और रहता है इसका 20 का, एक वर्टिकल कंपोनेंट और रहता है, क्या है वो, 20 साइन 53, 20 साइन 53, 16। छोटे बड़े की टेंशन नहीं लेना, किसी जगह भी बनाओ, कोई प्रॉब्लम, डायरेक्शंस मैटर करती हैं। और ये आ गया आपका normal reaction, fine. Vertical direction में तो इसका एक्सेलरेशन है नहीं, इसलिए क्या आएगा, N minus sixteen minus fifty minus thirty equal to zero, N equal to ninety six newton. खत्म हो गया ये एक। फिर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में एक्सेलरेशन पॉसिबल है, वहाँ सामने सामने नजर आ रहा है कि एक्सेलरेशन किधर होगी, इधर इस तरफ होगी, तो 40 माइनस 20, जिस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन हो वो फोर्स पहले लिखनी है, ये भी याद रख लो। तो 40 माइनस 12 इक्वल टू एम ए, ठीक है, इधर एम ए जीरो है, इधर भी नेट फोर्स है लेकिन इक्वल टू जीरो है, तो कितना आ गया A equal to twenty eight upon five, twenty eight upon five calculate कर लो, five point six, five point six metre पर सेकेंड स्क्वायर। ये इसकी कैलकुलेशन है, इसको नोट करो, अच्छा क्वेश्चन था ये। Thank you very much.